गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। आज के vocabulary लर्निंग सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो आइए सेशन की शुरुआत करते हैं और हमारे सामने है आज के लिए पहला शब्द है अर्स्टवाइल। अर्स्टवाइल का अर्थ होता है भूतपूर्व और पूर्व काल में, एन अर्स्टवाइल रूलर मतलब कि भूतपूर्व रूलर, शासक। तो ये एडजेक्टिव है, आप लोग ये समझ गए इसका अर्थ। अब अभी आगे है हमारे सामने दूसरा शब्द है आर्टिफिशियल। ये एडजेक्टिव है, not genuine or natural but made by people, मानव द्वारा बनाया गया, न कि प्राकृतिक, कृत्रिम, नकली, अप्राकृतिक। बहुत ही प्रचलित शब्द है। इसका अर्थ होता है हिंदी में not what is happen to be बनावट, हैपन टू बी, ऐसा नहीं जो कुछ हो रहा वो ऐसा नहीं, यानी कि बनावटी, छद्म आदि। आर्टिफिशियल फ्लावर्स, फ्लावर जो होता है बनावटी फूल, एक उदाहरण दिया है गया है, तो आप समझ गए होंगे उसका दोनों अर्थों में इसका अर्थ समझ गए होंगे। Not what it appears to be, जैसा दिख रहा है वैसा नहीं, छद्म, बनावटी, आर्टिफिशियल, not genuine or natural but made by people, मानव द्वारा बनाया गया, न कि प्राकृतिक, कृत्रिम, नकली, प्राकृतिक हो गया। अगला शब्द है वाटर शेड। काफ़ी बार पेपर वगैरह में आता है, ये पढ़ने को मिलता है। ये watershed is a turning point or historic moment, महत्वपूर्ण मोड़ या ऐतिहासिक क्षण। Watershed moment in the history, watershed moment in the history of India, इस तरह के बहुत आते हैं कि कोई महत्वपूर्ण मोड़ या ऐतिहासिक जो क्षण होता है उसको वाटर शेड बोलते हैं। वाटर शेड जियोग्राफिकल, एक्चुअली में ये एक जियोग्राफिकल टर्म्स है। Originally the area that drains into a single river is the watershed for a river. वह क्षेत्र जो किसी एक नदी में मिल जाता है उस नदी का वाटर शेड होता है। जो एक्चुअली यह जियोग्राफिकल टर्म्स है। अब थोड़ा सा इसको और विस्तार से पढ़ लेते हैं। Watershed can also mean a ridge like that formed by a chain of mountains which sends water to two different river on either side. कोई पहाड़ी या पहाड़ी श्रृंखला रिज टाइप की हो और जो दो विभिन्न नदियों के जल को दो दिशाओं में भेजता हो, पाट कर देता हो, तो उसको बोलते हैं watershed. It is form this meaning, और इसी से इसका अर्थ बना है वाटर सेट से। इसी अर्थ से वाटर सेट का अर्थ सामाजिक जीवन में एक महत्वपूर्ण या विभाजन रेखा बन गया। ये रहा वाटर सेट शब्द का कुछ तथ्य और अर्थ।
जैसे ए रिज लैंड, देखिए जल विभाजन, a ridge of land that separates two adjacent river systems, जो आसपास के दो नदियों हैं उनका जल का विभाजन करता है। जल विभाजन भूमि का एक क्षेत्र या रिज जो विभिन्न नदी घाटियों या समुद्रों में बहने वाले पानी को अलग करता है। एन इवेंट मार्किंग, नाउन के रूप में भी इसको जब नाउन के रूप में यूज होता है तो an event marking a unique or important historical change of course or one on which important development depends. भविष्य की जो है विकास की योजना या भविष्य का जो विकास है और उसी टर्निंग पॉइंट पर निर्भर करता है, उसी पर अब विकसित होता है आगे का जो फर्दर कोर्स ऑफ होता है, तो उसके लिए बोलते हैं वाटरशेड मोमेंट या टर्निंग पॉइंट भी बोलते हैं हम लोग। तो ये वाटरशेड मोमेंट का हो गया। और कुछ उदाहरण भी समझ लेते हैं। The agreement was a watershed in the history of both nation. समझौता दोनों देशों के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ था। ये इसका समानार्थी शब्द हो गया landmark, turning point. Husky adjective है, एक शब्द है husky, adjective used about a person, voice sounding rough and quiet as if your throat were dry. व्यक्ति की आवाज़ फटी फटी और बैठी हुई मानो गला खुश्क हो, तो उसको बोलते हैं हस्की। ए स्ट्रॉन्ग डॉग, दूसरा जब नाउन के रूप में इसका यूज होता है तो a strong dog with thick fur that is use in terms for pulling heavy loads over snow. घने बालों वाला ताकतवर कुत्ता जो और कुत्तों के साथ मिलकर बर्फ पर भारी वजन वाली गाड़ी खींचता है उसको बोलते हैं हस्की। जब हम लेख पढ़ेंगे तो इसका अर्थ और स्पष्ट हो जाएगा आप लोगों के सामने। अगला शब्द हम लोग के सामने है परसीव। परसीव का होता है, ये है वर्ब, वर्ब है और इसका पास्ट टेंस है perceived, past participle perceived. To notice or realise something, इंद्रियों द्वारा ग्रहण करना, देखना, जानना, बोध होना इत्यादि के अर्थ में इसका अर्थ होता है। Scientist fail to perceive how dangerous the level of pollution had become. एक उदाहरण लिया है सेंटेंस का कि आप लोग बेहतर रूप से समझ सकें इसको। वैज्ञानिक यह समझने में असफल रहे कि प्रदूषण का स्तर कितना खतरनाक हो गया है। Scientist fail to perceive how dangerous the level of pollution had become.
To understand or think of something in particular way, किसी बात को किसी विशेष दृष्टिकोण से समझना या सोचना। परसीव का अर्थ जैसे देखते हैं, I perceived his comments as a criticism, मैंने उसकी टिप्पणियों को आलोचना के रूप में माना। ये हो ना। How do you perceive your new role, आप अपनी नई भूमिका को कैसे देखते हैं। New technology was perceived to be a threat to employment, जो नई तकनीक है और रोजगार के लिए खतरा के रूप में देखा जा रहा है, माना जा रहा है। तो इसका अर्थ प्रयोग, इसका अर्थ हुआ यहाँ पे। तो परसीव का आप लोग अर्थ समझ गए। अब आ, अगला शब्द हमारे सामने है सुपीरियरिटी, जो कि नाउन है। इसका अर्थ होता है, काफ़ी प्रचलित शब्द है, सभी जानते हैं, लेकिन थोड़ा बेहतर रूप से इसको समझ लें। ऊंचता, श्रेष्ठता, उसके साथ जो कहता है सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स नाउन है, श्रेष्ठता की भावना। An attitude of superiority which conceals actual feeling of inferiority and failure. श्रेष्ठता का दृष्टिकोण जो हीनता और असफलता की वास्तविक भावनाओं को छुपाता है, उसको बोलते हैं सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। आप सुपीरियर यानी कि गुण में श्रेष्ठ हैं नहीं, लेकिन आप अपने आप को ऐसे समझते हैं, अपने मानने लगते हैं कि हम सभी से सुपीरियर हैं, तो सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से आप ग्रसित हो गए। इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, हीन भावना, ठीक उसके ऑपोजिट है। The state of feeling less important, clever, successful, et cetera than other people. अन्य व्यक्तियों की तुलना में महत्व आदि की दृष्टि से अपने को हीन समझना, हीन भावना, हीनत्व इत्यादि से ग्रसित हो जाएं आप, अपने आप को किसी से कम समझने लगे, आप में ऐसी भावना उत्पन्न हो जाए तो आप बोल, तो ये बोला जाता है कि आप इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से ग्रसित हैं। तो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का ये अर्थ हुआ हीन भावना। अभी अगला शब्द हमारे सामने है स्टन्ड, एडजेक्टिव है, बेहोश, चकराया हुआ, हक्का बक्का होता है, इसका अर्थ होता है एडजेक्टिव है। वेरी शॉक्ड आर सरप्राइज्ड, यानी कि they stood in stunned silence beside the bodies, ये स्तब्ध मौन में शवों के पास खड़े थे, स्तब्ध थे शवों के पास खड़े हुए। दूसरा उदाहरण हमने एक और लिया है, they stood in stunned silence beside the bodies, तो हो गया I am stunned and saddened by this news. दूसरा उदाहरण हमारे सामने है, मैं इस खबर से स्तब्ध और दुखी हूँ, तो ये दूसरा उदाहरण है। इसका समानार्थी शब्द हो गए अमेज्ड, एस्टोनिश्ड, एस्टाउंडेड, डम्बफाउंडेड, स्टन्ड का। आशा करता हूँ आप लोग अर्थ समझ गए होंगे। अगला हमारे सामने है डिसाइसिवली, जो एडवर्ब है, निर्णायक तरह से, निर्णायक रूप से।
उसका प्रयोग होता है, इसका अर्थ होता है डिसाइसिवली का। और अगला शब्द हमारे सामने है ऑर्बिट, नाउन है, जो कि कर्व पाथ, ऑर्बिट का होता है curve path taken by a planet or another object as it moves around another planet, star, moon, etc. ग्रह, उपग्रह या परिक्रमा पथ वह गोलाकार या अंडाकार पथ जिस पर कोई ग्रह या अन्य आकाशीय पिंड, अन्य ग्रह आदि की परिक्रमा करे कक्षा, तो उसको बोलते हैं, इसका अर्थ होता है ऑर्बिट का यही कक्षा, ऑर्बिट। परिक्रमा वर्ब के रूप में यदि इसका प्रयोग हो तो परिक्रमा करना होता है। एक अगला आया है फ्रेज आया है हमारे सामने है play catch up. If someone is playing catch up they are trying to equal or better someone else performance. यदि किसी के प्रदर्शन को आप बराबर करना चाहते हैं या उससे आगे निकलना चाहते हैं तो उस, तो उसको अंग्रेजी में प्ले कैचअप होता है, फ्रेज है, प्रयोग होता है। We are playing catch up for most of the game. If make an effort to keep up with rival or with the demands of job or task. यदि आप अपने प्रतिद्वंदी के साथ बनाए, बराबरी बनाए रखना चाहते हैं या किसी मांग या जॉब या टास्क की ज़रूरत को पूरा करना चाहते हैं और तो उसके अर्थ में होता है प्ले कैचअप। तो प्ले कैचअप का आप लोग अर्थ समझ गए होंगे। If someone is playing catch up they are trying to equal or better someone else performance. आप जब किसी, किसी, आप किसी के परफॉर्मेंस प्रदर्शन से आप या तो बेहतर करना चाहते हैं या उसकी बराबरी करना चाहते हो तो ये उसका अर्थ में प्रयोग होता है प्ले कैचअप फ्रेज है। तो इसका अर्थ समझ गए होंगे आप लोग। She was playing catch up for most of the race. Informal North America में जिसका जब प्रयोग होता है तो try to equal competitor in a sports or game. Sports or game में अपने प्रतिद्वंदी की बराबरी करना बोल, तब बोलते हैं play catch up. We try to play catch up in the final period. Final period में, अंतिम समय में क्या किया, बराबरी करने का प्रयास किया, हम लोगों ने बराबरी करने का प्रयास किया, तो ये कैचअप का अर्थ हो गया। अभी आपका एरोनॉटिक्स, अगला शब्द है एरोनॉटिक्स, नाउन है। A science or practice of building and flying aircraft. विमानों के निर्माण और उड़ान से संबंधित विज्ञान या शास्त्र, विमान विज्ञान को बोलते हैं एरोनॉटिक्स। तो एरोनॉटिक्स नाउन है, आप लोग इसका अर्थ समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं।
सर्ज हमारे सामने है, अगला शब्द है surge. A sudden and great increase, अचानक और बड़ी मात्रा में यदि वृद्धि हो जाए तो उसको बोलते हैं सर्ज बोलते हैं, और ये नाउन है। An unexpected surge in electrical power cause the computer to crash. अप्रत्याशित अप्रत्याशित रूप से इलेक्ट्रिकल पावर में वृद्धि से क्या हुआ, कंप्यूटर जो है क्रैश हो गया। There has been a surge in house prices recently. अभी हाल ही में क्या है, घरों के गृहों के दाम में अप्रत्याशित रूप से वृद्धि हुई है, तो इसको सर्ज यहाँ पर यूज हुआ है। वर्ब के रूप में यदि इसका यूज हो वर्ब में तो द क्राउड सर्ज फॉरवर्ड, उमड़ना, उमड़ पड़ना, यानी कि भीड़ उमड़ पड़ी, द क्राउड सर्ज फॉरवर्ड, उमड़ पड़ना, इसका अर्थ निकलता है जब वर्ब के रूप में यूज हो तो। डिकेड, अगला अगला शब्द हम लोग सामने है डिकेड है। Decade noun a period of ten, noun है और ये पीरियड ऑफ टेन ईयर्स, ये नाउन के रूप में इसका प्रयोग होता है और इसका अर्थ निकलता है कि दस वर्ष की अवधि, दशक, दस वर्ष काल को, समय को बोलते हैं डिकेड बोलते हैं। तो डिकेड का आप लोग अर्थ समझ गए होंगे। अगला हमने एक लिया है जायंट लिप्स। जायंट लिप्स का क्या अर्थ होता है? Important progress that has been made, महत्वपूर्ण प्रोग्रेस, प्रगति जो कि हुआ है। तो जायंट लिप्स माने किसी कोई काम, परियोजना, किसी चीज़ में यदि एकदम बहुत सा प्रगति हो जाए, बहुत बड़ी प्रगति हो जाए तो उसको बोलते हैं जायंट लिप्स। अचानक से इंडिया की इकोनॉमी में उछाल आ जाए, किसी कंपनी के शेयर्स में उछाल आए, उसकी टर्नओवर ज़्यादा बढ़ गया तो जायंट लिप्स यहाँ पर भी प्रयोग होगा। School needs to make a giant leaps forward in standard. मानकों में जायंट लिप्स माने कि बड़ी प्रगति की आवश्यकता है स्कूल के, इसका अर्थ निकलता है जो हमने उदाहरण के लिए एक सेंटेंस लिया है। तो important progress that has been made, बहुत महत्वपूर्ण प्रगति जो कि हुआ है वो ये हुआ जायंट लिप्स का अर्थ हो गया। प्रोग्रेस एंड डेवलपमेंट इसका साइन हो गया। तो अगला शब्द पढ़ते हैं, ये समझ गए तो। कंकुरेंट, कंकरेंट एडजेक्टिव है concurrent. Existing or happening at the same time as something else, किसी अन्य घटनाओं के घटित होने के समय विद्यमान होने या घटित होना, समकालिक। कंकुरेंट, कंकरेंट का यही अर्थ होता है कि किसी अन्य घटनाओं के घटित होने के समय विद्यमान होने या घटित होने या समकालिक होना। कंकुरेंटली, कंकरेंटली होता है समकालिक रूप से।
The semifinals are played concurrently so it is impossible to watch both. इसका अर्थ यही हुआ जो उदाहरण हमने लिख दिया है सेंटेंस का, कि जो सेमीफाइनल्स जो खेले जा रहे हैं वो साथ ही खेले जा रहे हैं, अतः दोनों को एक साथ देख पाना तो असंभव है। तो कंकरेंटली का आलोक समकालीन रूप से जब दो घटनाएँ या दो चीज़ें कोई एक साथ ही घटित हो रही हो, समकालीन रूप से साथ साथ हो रही हो, तो कंकरेंटली का वहाँ पर अंग्रेजी के शब्द प्रयोग होता है और कंकरेंट माने के साथ साथ होने वाली, घटित होने वाली समकालीन घटना। आप लोग इसको समझ गए होंगे। अगला है स्टालवार्ट। स्टालवार्ट होता है, नाउन है ये, पूरा नाउन स्टालवार्ट्स होगा, पक्का समर्थक, दिग्गज किसी क्षेत्र का कोई आदमी, कोई दिग्गज हो, स्टालवार्ट पॉलिटिक्स में हो सकता है, साइंस में हो सकता है, तो उस क्षेत्र का जो दिग्गज है उसके लिए अंग्रेजी में बोलते हैं स्टालवार्ट्स उसको बोलते हैं। इनक्रेडिबल एडजेक्टिव है। अगला शब्द हमारे सामने इनक्रेडिबल है। It impossible or very difficult to believe, जिस पर विश्वास करना असंभव या बहुत कठिन हो उसको बोलते हैं अविश्वसनीय, incredible. I found this account of event incredible, जो घटना का विवरण था वो अविश्वसनीय था, मैं अविश्वसनीय पाया कि अविश्वसनीय है, जिस तरह से जो I found this account of event incredible, impossible or very difficult to believe, असंभव या किसी विश्वास करना बहुत ही मुश्किल। एन इनक्रेडिबल स्टोरी, अविश्वसनीय स्टोरी हो गया। The latest missile can be fired with incredible accuracy, कुछ उदाहरण लिए गए हमने। It seems incredible that no one foresaw this crisis, impossible or very difficult to believe, इसका अर्थ निकलता है she showed incredible courage the and determination in coming back from her injuries to compete again at the international level. ये सेंटेंस का उदाहरण है। क्रेडिबल इसका ठीक अपोजिट होता है इनक्रेडिबल का, विश्वसनीय, अविश्वसनीय। एक्सट्रीमली गुड अरबिक बहुत अच्छा या बड़ा, इसका में भी, इसका अर्थ में भी अर्थ निकलता है। He earns an incredible salary, बहुत बड़ी सैलरी प्राप्त कर रहा है, बहुत बड़ा वेतन प्राप्त कर रहा है, बहुत अधिक मात्रा में, तो इसको बोलते हैं, इसको अंग्रेजी सेंटेंस के रूप में बोल देंगे he earns an incredible salary, extremely good. अगला अर्थ में इसका भी प्रयोग होता है, एक्सट्रीमली गुड में भी इनक्रेडिबल का प्रयोग होता है। या it was an incredible performance, किसी को बोलते हैं जिसका प्रदर्शन था वो इनक्रेडिबल था, एक्सट्रीमली गुड था, अविश्वसनीय था, तो उस अर्थ में भी इसका अर्थ प्रयोग होता है इनक्रेडिबल का। या it was an incredible performance, इस उदाहरण से आप लोग समझ गए होंगे। What an incredible motor bike, क्या मोटर बाइक है इसे बोलते हैं।
टर्निंग पॉइंट जो मैंने ऊपर बताया था। अगला शब्द है a time when an important change happen usually a good one. समय जब किसी कोई बड़ा और प्राय अनुकूल परिवर्तन घटित हो, निर्णायक क्षण हो, तो उसको बोलते हैं turning point. A turning point of India किताब भी है, अब्दुल कलाम जी द्वारा लिखा गया। उस शब्द से आप याद, उस किताब के नाम से आप इसको भी याद रख सकते हैं शब्द को, turning point, a time when an important change happens usually a good one, अच्छी। तब टर्निंग पॉइंट का होता है समय जब किसी से कोई बड़ा और प्रायः अनुकूल परिवर्तन घटित हो, निर्णायक क्षण, टर्निंग पॉइंट हो गया। अगला एक और शब्द लिया हमने, kick start. Kick start the economy इत्यादि बहुत बार इसका प्रयोग होता है, लेकिन हम इसका सही अर्थ नहीं लगा पाते हैं कि क्या होता है किक स्टार्ट का। तो पैर इसका मैं पहले एक दो तीन संदर्भों में इसका प्रयोग होता है, तो हमने सभी लिया है। जैसे कि पहला हो गया पैर के से एक पुर्जे को नीचे दबाकर मोटरसाइकिल चालू करना, जैसे किक स्टार्ट करते हैं मोटरसाइकिल को आप लोग सभी जानते हैं। To start a motor bike by pushing down to one of the controls with your foot हो गया। दूसरे अर्थ में हो गया किसी प्रक्रिया या परियोजना को विशेष प्रयत्न के द्वारा अधिक जल्दी शुरू करना। To do something to help a process or project start more quickly. Noun के ये सब वर्ब के रूप में जब प्रयोग होता है तब इसका ये अर्थ निकलता है। वन और टू जो मैंने बताया अभी। अभी जब नाउन के रूप में प्रयोग होता है वह पुर्जा जिसे किक लगाकर मोटरसाइकिल चालू की जाती है। The part of motor bike that you push down with your foot in order to start it, तो उसको बोलते हैं किक स्टार्ट। किक सभी जानते हैं। और विशेष प्रयत्न, दूसरे अर्थ में जब इसका प्रयोग होता है तो विशेष प्रयत्न द्वारा किसी काम को तेजी से आरंभ करना, किक स्टार्ट। जिस लेख से हमने लिया है वहाँ पर यही प्रयोग, इसका अर्थ निकलेगा विशेष प्रयत्न द्वारा किसी काम का तेजी से आरंभ, विशेष प्रयत्न द्वारा किसी काम का जैसे प्रारंभ, यानी कि किक स्टार्ट। मोगल अगला शब्द लिया है, नाउन है ये, an important person who is very rich और पावरफुल, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जो कि पावरफुल भी होता है, शक्तिशाली होता है, उसको बोलते हैं मुगल। मीडिया मुगल्स, मीडिया में, बिजनेस में इत्यादि में जो लोग अल्ट्रा रिच होते हैं, धनी होते हैं, पावरफुल होते हैं, इंपॉर्टेंट्स होते हैं, तो उनके लिए movie, media, industry, industry moguls. एक यहाँ पर देखिए आप, तो उसको मुगल नाउन है। और important person who is very rich and powerful, जो कि बहुत धनी और शक्तिशाली और शक्ति संपन्न होते हैं, उनको मुगल बोलते हैं। उनके लिए अंग्रेजी में होता है M O G U L, याद रखिएगा।
ऑब्स्क्योर, ऑब्स्क्योर का क्या अर्थ होता है? ये एडजेक्टिव है, इसको होता है अप्रसिद्ध, not well known. An obscure Spanish poet, अप्रसिद्ध स्पेनिश पोएट, एक उदाहरण के तौर पर हमने लिया था। Not easy to see or understand, जो आसानी से दिखाई ना पड़े या समझ में ना आए, धुंधला या दुर्बोध, ऑब्स्क्योर हो गया। For some obscure reason he decided to give up his well paid job, obscure reason to become a writer. किसी ऑब्स्क्योर कारण से उसने निर्णय किया कि वह अपने वेल पेड जॉब को छोड़ देगा और to become a writer, writer बनने के लिए, जो समझ में ना आए, जो आसानी से दिखाई ना पड़े, धुंधला दुर्बोध कारण, ये हो गया, इसका अर्थ हो गया to make something difficult to see or understand, obscure. किसी वस्तु या प्रसंग को धुंधली या दुर्बोध बना देना, ऑब्स्क्योर करना। तो सभी संदर्भों में इसका हम लोग अर्थ समझ गए। तो आज के जो लेख से लिया था इतने ही शब्द कुछ इम्पोर्टेंट शब्द थे। अभी हम लोग उस लेख को भी पढ़ लेंगे एक बार, ताकि जितने भी हमने शब्द पढ़े हैं वो एक बार रिपीट हो जाए और अच्छी तरह से हमारे दिमाग में बैठ जाए। तो आइए शुरू करते हैं, उस लेख को भी पढ़ लेते हैं एक बार।